क्यों होती है गोल्डबर्ग की एंट्री बैक स्टेट से गार्ड के साथ तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको ये बात जानने को मिलेगी तो आए चली शुरू करते हैं Welcome Fact Finders, स्वागत रहापका हमारे इस नए चैनल में जिसका नाम है Fact Finders या फिर हम उसको कह सकते हैं Wrestling Facts तो दोस्तों आज हम बात कहने जा रहे हैं उस WWE Wrestler की जिसकी वापसी हुई 10 साल बार और आते ही उसने धमाका कर दिया जी हाँ दोस्तों मैं बात करा हूँ Goldberg की जिनों आते ही Survivor Series में अपना पहला मैच खेला 10 साल बात और आते ही Brock Lesnar को Beast Incarnate को बरी तरह डॉमिनेट किया था उन्होंने जी हाँ दोस्तों अगर आप एक WWE फैन है तो आपने वो मैच जरूर देखा होगा जिसमें Goldberg ने Brock Lesnar को 2 मिनिट 20 सेकंड में हरा दिया था और उसी के साथ Goldberg बन गये थे Beast Master उनके बाद उनको Beast Master का टाइटल भी दे दिया गया था तो दोस्तों आज हम Goldberg की बात करने जा रहे हैं कि उनके एंट्री जब वो बैक सेज़ से आते हैं अरीना की तरफ तो क्यों उनके एंट्री गार्ड्स के साथ की जाती है दोस्तों आपने देखा होगा उनके एंट्री गाड्स के साथ होती तो हम आपको बता दे कि उन्होंने एक इंटर्विउ में यह कहा था कि उनका जो करेक्टर है WWE में वो एक खुकार शेर जैसा है देखा जैसा है आपने देखा होगा दोस्तों कि जब वो अपने लॉकर रूम से बाहर आते हैं तो एक धार के साथ आते हैं इस से उनका रूप पता चलता है एक शेर की तरह उनको गाड्स के साथ इसलिए भी जाता है ताकि उनको एक कैरेक्टर डेविलप कर सके जिसमें गाड्स उनको बचा रहे है तभाई करने से ताकि वो जब तयार रहते हैं तो इदर उदर किसी बढ़क ना जाए किसी को मार पीट ना दे इसलिए गाड्स को उनके साथ रखा जाता है ताकि बाकी लोगों की या बाकी रेसलर्स की सिक्यूरिटी का ध्यान रखा जाए दोस्तों ये बात गोल्डबाग कितने लेजिंटरी रेसलर्स हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही लाइक करें शेयर करें कमेंट करें हमारे वीडियो पे और आपको आप हमें बताएं कि आपको हमारा पहला वीडियो कैसा लगा है आज इस चैनल का और साथ ही साथ हमारे चैनल रेसलिंग फैक्ट को सब् तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको ये बात जानने को मिलेगी तो आए चली शुरू करते हैं